अंगूठे का अध्ययन जब हम करते हैं तो दो मुख्य बातें देखी जाती हैं। एक तो ये इसकी लंबाई, ये लंबा है, ये छोटा है या औसत दर्जे का है, और एक इसकी फ्लेक्सिबिलिटी, ये सीधा है, कड़क है, झुकता है या ज़्यादा झुकता है, तो इसकी अध्ययन करते हैं। तो हम लेंथ की चर्चा तो बाद में करते हैं और पहले इसकी चर्चा करते हैं इसकी फ्लेक्सिबिलिटी के बारे में। तो आप चित्र में देख रहे हैं तो पहला चित्र जो है ये स्ट्रेट थंब का है, सीधे थंब का है, और जो दूसरा वाला जो है ये पीछे झुकता है, ये फ्लेक्सिबल Thumb बोलते हैं, सिंपल फ्लेक्सिबल Thumb. और एक दूसरा ये देखो कि ये तो 90 डिग्री से भी छोटा कोण बना रहा है, तो ये तो इसको बोलते हैं सुपर फ्लेक्सिबल Thumb. तो इसका कैसे पता करते हैं आप, है ना, ज़्यादा जोर दिए बगैर आप अपने अंगूठे को नेल वाले हिस्से से, अंदर वाले हिस्से से थोड़ा बाहर की तरफ दबाएं। तो अगर ये पीछे की तरफ नहीं जाता, सीधा ही रहता है, तो इसको हम स्ट्रेट कड़क Thumb बोलते हैं, और अगर पीछे चला जाता है तो उसको बोलते हैं फ्लेक्सिबल Thumb है ये। और ये जो अगर बहुत ज़्यादा चला जाता है तो इसको बोलते हैं हम ये सुपर फ्लेक्सिबल है। अब इनकी क्या माने होते हैं इसकी चर्चा करते हैं हम। सबसे पहले चर्चा करेंगे हम इसकी कड़क अंगूठे की, स्ट्रेट Thumb की, सीधे की, जो मुड़ाने पर कितना भी जोर लगा लो लेकिन दर्द हो जाएगा इंसान को, लेकिन पीछे मुड़ेगा नहीं। अब इनकी खासियत ये हो जाती है, पहली बात जो हमारे दिमाग में आती है, ककड़ नियम क्या है, आप ये याद रख लीजिए, बहुत सिंपल नियम है। Flexible thumb, flexible mind, stiff thumb, stiff mind. अब ये जो सीधा अंगूठा है तो ये तो ये बताता है कि ये जिद्दी है, जिद्दी नंबर एक है, स्टबर्न है। हाँ, मेहनती होते हैं लेकिन जिद्दीपन में जाता नहीं, ये ये आसानी से एडजस्ट होने वाले नहीं होते हैं भाई। और ये व्यवहार में बहस करना पसंद कर लेंगे, अपने आप को जस्टिफाई करने की कोशिश करेंगे। हाँ, सावधान है, अलर्ट है, और नए आइडियाज़ तो बड़ी मुश्किल से अपनाते हैं भाई ये लोग। ये मुश्किल वक्त के लिए बचा के रखते हैं, ये बचत करने वाले होते हैं, और कुछ भी निर्णय लेने से पहले बहुत आगा पीछा सोच के और बहुत केयरफुल कंसिडरेशन करके तो ये निर्णय लेते हैं। पैसे के मामले में तो बहुत, मैंने आपको बताया, कंजूस होते हैं, बचत करने के लिए आए दुनिया के अंदर ये लोग। अगर आप सोचो कि ये कोई सहयोग हमें कर देगा, हम मदद मांगेंगे तो मदद दे देगा जी, बिना मतलब के नहीं करेगा ये। हाँ जी, क्योंकि इनका रवैया सख्त है, और जो ये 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 सख्त रवैया जो इनका होता है ना, तो इनके मित्र भी कम होते हैं। लेकिन एक बार है ये, अगर एक बार जिनको इन्होंने मित्र बहन बता दिया तो ये महाराणा प्रताप की तरह अब वो अपना वादा उसको निभाएंगे, वो उसके लिए कुछ भी करना पड़े, मेहनत कितनी भी करने में मेंटेन करते हैं उसको, उस मित्रता को निभाते हैं। ये स्ट्रोंग विल वाला पर्सन है। यस, दूसरों पर विश्वास कम करता है, शकी होता है और अपनी ही मेहनत पे और व्यापार में सफलता होता है, मेरे हिसाब से सफलता मिलती है इसको, ये कामयाब होते हैं ये लोग Business में। उसके लिए ज़रूरी है इनकी सफलता के लिए कि लाइन ऑफ हेड सीधी हो और अब कोई तिल नहीं हो अंगूठे के ऊपर। यस। अब आगे की अपन चलते हैं ना तो आपको एक दूसरा नज़र आएगा फ्लेक्सिबल Thumb. तो ये फ्लेक्सिबल Thumb वाले जो लोग जो होते हैं, ये ये ज़्यादा सामाजिक होते हैं। हाँ जी, ये सोशल, बिना कारण भी लोगों को फ़ोन कर देंगे, मिल लेंगे, कर लेंगे, और भाई क्या हाल है ऐसे वगैरह। तो ये ये एक्टिव हैं और अडैप्टिव हैं। ये ये हालात को अपने अनुसार कर लेते हैं या ये खुद हालात के अनुकूल हो जाते हैं, रोते कम है ये, इनको ये कोई शिकायत नहीं होती। हाँ, जिम्मेदार होते हैं ये, लेकिन कोई हार्ड एंड फास्ट कोई इनके कोई रूल नहीं है, कोई पक्की सोच नहीं बनाई होती कि प्रेजुडाइज नहीं होते किसी के बारे में, कोई राय कोई ऐसा बना नहीं। तो फ्लेक्सिबिलिटी मतलब फ्लेक्सिबल सोच में लोच है, तो ये अपने नए आइडिया अपनाने को तैयार है। जैसे वो स्टिफ Thumb वाला नहीं, वो पुराना काम ही करेगा जो वो रहा है, नए तरीके को भी सीखना करना बड़ा मुश्किल होता है उसके लिए। लेकिन इन फ्लेक्सिबिलिटी लोग Thumb वाले लोगों का एक फ़ायदा ये होता है कि ये, ये राय मान लेते हैं, ठीक है जी, और एडजस्ट हो लेते हैं। तो एडजस्ट हो लेते हैं तो समस्या का हल भी निकाल लेते हैं, मुसीबत को पार कर लेते हैं। तो अपनी सोच में लोच होने के कारण हालात आसानी से अपने फेवर में कर लेते हैं और ज़्यादा कमाते। मेरा अनुभव है कि फ्लेक्सिबल Thumb वाले स्टिफ Thumb वालों के मुकाबले में अधिक कमाते हैं और खर्च भी उसी हिसाब से करते हैं। जैसे वो बताया ना, स्टिफ Thumb वाले रूढ़िवादी होते हैं, परंपरावादी होते हैं, तो उनके बिल्कुल उलट में ये फ्लेक्सिबल Thumb वाले ब्रॉड माइंडेड होते हैं, खुले दिमाग वाले, लकीर के फकीर नहीं होते, दकियानूसी नहीं होते ये, तो फालतू नहीं सोचते, ये अंतर करते हैं। मैं चिंता कर रहा हूँ कि मैं प्लान कर रहा हूँ, तो ये प्लान करते हैं, लेकिन सहानुभूतिपूर्ण रवैया रखते हैं दूसरों के प्रति। हाँ जी, ये दयालु होते हैं जी स्वभाव में, और मदद भी कर देते हैं, खाली बातें नहीं है, मदद भी कर देते हैं, और आर्थिक मदद भी कर देते हैं, और भावनात्मक मदद भी कर देते हैं ऐसे लोग, अगर कोई इनके पास में मदद मांगने आता है तो। ये ऐसे लोग झगड़ा पसंद नहीं करते भाई, अपना टाइम खराब नहीं करते, क्रिएटिव काम क, क, करेंगे और कोई बहुत गहरी चिंता कर भी योजना नहीं बनाते, ऑन ऑन द स्पॉट. तो इनको जो जो समझ में आएगी बात तो उन, उन तुरंत उठ के चल देते हैं, चलो आजा भाई शुरू करते हैं।
अब ये मानवीय गुण हो गए। अब अब मैं आप ती, ये तीसरी पिक्चर देखो जिसमें मैं लिखा हुआ है कि ये bends up to less than 90 degrees तो कॉल्ड सुपर फ्लेक्सिबल। अब जिसके सुपर फ्लेक्सिबल Thumb है तो वो सुपर दयालु है, सुपर मदद करने वाला, बड़े दिल वाला है, प्योर हार्ट वाला आदमी है, जेनरस है, और धर्म कार्यों में, दूसरे कार्यों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेता है, दान देता है, और ये खूब कमाते हैं और खूब खर्च करते हैं। दया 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 इनके अंदर तो भरी होती है। तो इसका है ना एक नाजायज फायदा उठाते हैं लोग जो एक्टिंग करके कुछ इनके पास में आते हैं, और ये इनके पास में नहीं भी होता तो भी लेके लोगों की मदद कर देते हैं, और फिर फिर इनको नुकसान भी हो सकता है, क्योंकि मेरे हिसाब से world is a harsh place. यहाँ तो भैया चालाक लोग हैं बहुत ज़्यादा, झूठ बोल बोल के मदद ले लेते हैं और वापस इनको देंगे नहीं। तो फ्लेक्सिबिलिटी है ना, तो मदद कर दी तो फिर इनको वापस आना मुश्किल है इनका पैसा। तो ये टू मच हो गया ना, तो टू मच को है हम अच्छा नहीं समझते। अगर ये पूरी दया भावना से मानवतावादी में लगे रहेंगे तो अपना जीवन उद्देश्य भूल जाएँगे, अपना जीवन का ट्रैक को ध्यान नहीं देंगे। तो इतना नहीं होना चाहिए कि आप एक पास में नहीं, टाइम Money एनर्जी देते रहो देते रहो, ये ये तो तरीका नहीं है। इतनी इंसानियत अच्छी नहीं। हम तो बचपन में एक दोहा हमको याद दिलाया था, अभी भी हमको याद है, वो क्या बोलते थे कि अति हर चीज़ की खराब, तो अति का ना बरसना अच्छा, अति की भली ना धूप, और अति का ना बोलना अच्छा, और अति की भली ना चुप। अति तो हर चीज की खराब है, ज़्यादा हंसना बेकार, ज़्यादा रोना बेकार, ज़्यादा सेक्स बेकार, ज़्यादा आराम करना बेकार, ज़्यादा खर्च करना बेकार, समझ में ना, ज़्यादा हर चीज़ की तो अति खराब ही होती है जी। तो ये बचत कैसे कर पाएंगे जब इन उनके हाथ से निकल जाता है पैसा? तो आप ही समझ लो, अगर कोई क्लाइंट है आपका और वो फ्लेक्सिबल Thumb रखता है तो समझ लो वो वो आपको पैसे दे के जाएगा। हाँ जी, और बड़ी आसानी से उसकी जेब से लोग पैसा निकलवा लेते हैं। जैसे स्टेबिलिटी नहीं रहती इनकी जीवन के अंदर तो लगातार लगे रहते हैं नहीं ना, स्टिफ Thumb वाला लगा रहेगा मशीन की तरह से। और ये बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी जो है ना, तो ये ये, ये इनका मूड भी एक जैसा नहीं रहता। एक दिन तो खुश है और अगले दिन बिना मतलब भी डिप्रेस हो जाएंगे और उतावलापन होता है इनमें। हाँ जी, तो ये चीज़ें होती हैं भाई। तो ये स्वभाव होता है, पैदाइशी स्वभाव होता है, बदल सकते हैं हम सीख के, सेल्फ कंट्रोल करके। इनको सेल्फ कंट्रोल चाहिए। आशा है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी और इंटरेस्टिंग लगी होगी आपको। लेकिन ये मैं देख रहा हूँ, मैं वीडियो लंबा होता जा रहा है तो वो लेंथ होती है ना, लेंथ के बारे में मैं अलग वीडियो बनाऊंगा, इसके बाद अगला वही वही बनाऊंगा। जो औसत दर्जे का अंगूठा होता है उसका क्या मतलब होता है, छोटे अंगूठे वाले का क्या मतलब होता है और बहुत लंबे अंगूठे वाले का क्या मतलब होता है, उसके बारे में मैं चर्चा करूंगा। तो आपको भैया अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो इनको लाइक कर दो, शेयर कर दो और जो सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दो मेरे इस चैनल को। Thank you very much, may God bless you all. सब खुश रहें भाई। Thank you very much for viewing this video. Good bye. मिलते हैं फिर अगले एक नए वीडियो में। अंगूठे के ऊपर ही होगा जी वो, लेकिन उसकी लंबाई के बारे में होगा। Thank you very much.